हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आई होप सो सब ठीक ठाक होगा। चलिए जी, सो आज बच्चे हम रिव्यू करेंगे सीए इंटर का जो FM ECO का पेपर हुआ है मई 22 एग्ज़ाम का आज ही, उसके ऊपर चर्चा करेंगे कि किस तरह का पेपर आया है। सबसे पहले ओवरऑल रिव्यू। सो आपको पता है दो पार्ट होते हैं इस पेपर के, एक एफएम और दूसरा इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स तो एज यूजुअल इजी आया है। इकोनॉमिक्स में एक भी चीज़ नई नहीं आई है, सब कुछ करी हुई चीज़ें ही आई हैं। पेपर बढ़िया आया है एफएम का, बहुत बढ़िया पेपर आया है एफएम का। सर बढ़िया से क्या समझे, मुश्किल है स्टूडेंट लेवल पे थोड़ा सा, यस मुश्किल था थोड़ा सा। जिसकी बहुत अच्छी तैयारी थी वो कर पाया होगा। जो ये करते हैं ना इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट करके चले जाओ, ये जो व्हाट्सएप टेलीग्राम में लिस्टें घूमती हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, कुछ नहीं आया उनमें से। एकदम से न्यू क्वेश्चंस पूछे गए हैं। हर क्वेश्चन में कोई ना कोई नए पार्ट, एक दो सवाल छोड़ के बाकी ऑलमोस्ट सारे के सारे न्यू क्वेश्चंस हैं। सो दिमाग लगा होगा पेपर में, जिन्होंने दिया है उनको पता है कि इतने सीधे साधे क्वेश्चंस नहीं आए हैं। जो नॉर्मल टॉपिक्स होते हैं इतिहास में, जो हर मर्तबा रिपीट होते रहते हैं और वो फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट में घूमते हैं, कुछ नहीं आया उनमें से। बिल्कुल एक डिफरेंट टाइप ऑफ पेपर बनाया गया है। एक अलग तरह के क्वेश्चंस चुन चुन के दिए गए हैं कि अगर वो टॉपिक आपने नहीं किए हुए तो आपका गया पूरा पेपर। इस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। मतलब एक तो होता है ना नॉर्मल क्वेश्चंस पूछ लिए, जैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल में आ गया कि आप weighted average cost of capital निकाल दो, फिर कैपिटल बजटिंग में आ गया कि एक नॉर्मल कैश फ्लो दे दिए, एनपीवी निकाल दो, लेवरेज का क्वेश्चन पुराना आया है, चलो उसकी बात नहीं करेंगे। कैपिटल स्ट्रक्चर में भी एक नए पॉइंट्स आए हैं, रेशो का क्वेश्चन तो चलो छोटा सा ही आया है, कोई इतनी दिक्कत नहीं है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में कॉस्ट ऑफ कन्वर्टेबल डिबेंचर पूछा है, वो भी एक नया कॉन्सेप्ट था, किया हुआ था। कॉन्सेप्ट कोई नया नहीं आया, प्लीज अभी मैं दिखाऊंगा कि एक भी कॉन्सेप्ट ऐसा नहीं आया जो ना किया हो, बट क्वेश्चंस नए आए हैं। क्वेश्चंस नए आए हैं तो नए क्वेश्चंस के ऊपर दिमाग लगता है। इकोनॉमिक्स में कोई दिक्कत नहीं थी। मैं हमेशा स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि पहले आप इकोनॉमिक्स करिए पेपर में, आपको बहुत फ़ायदा होगा, बिकॉज 40 मार्क्स का वो ईजी, उसमें बहुत सारे प्रैक्टिकल हैं, दो दो तीन तीन नंबर के काफ़ी सारे प्रैक्टिकल हैं और बहुत जल्दी होने वाले प्रैक्टिकल हैं, ईजी वाले प्रैक्टिकल हैं। तो इकोनॉमिक्स में कोई दिक्कत नहीं थी पेपर में, हर एक चीज़ बुक से ही आई है। एफएम के भी कॉन्सेप्ट सारे करे हुए आए हैं, बट क्वेश्चंस नए आए हैं। सो क्योंकि आज एग्ज़ाम ख़त्म भी हो गए हैं तो हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व भी करेंगे।
क्योंकि नए क्वेश्चंस हैं तो हर व्यक्ति जानना चाहेगा कि इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेगा। मैं चाहे पूरी कैलकुलेशन ना करूँ, पर आपको दिखा दूँगा, क्योंकि पूरी कैलकुलेशन करने में तो बहुत समय लग जाएगा, पर आपको एक बार दिखा दूँगा कि ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाना था। कैलकुलेशन वाला पार्ट तो सबने किया ही होगा या सारे कर ही लेते हैं। सो, मेरी तरफ से फाइव स्टार रेटेड पेपर आया है जी। खास करके एफएम की बात करें तो बहुत बढ़िया पेपर था। बहुत जन को तो थ्योरी करनी पड़ गई होगी, जो एक क्वेश्चन थ्योरी का आया है, बहुत ईजी थ्योरी का सबसे ईजी क्वेश्चन थ्योरी का था या पहला सवाल। सो चलिए आइए क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट से कुछ आया है कि नहीं आया है। आइए जी, तो हमेशा की तरह वही क्वेश्चन वन कंपलसरी है और कोई चार करने हैं। क्वेश्चन नंबर वन ए, वही रेशो एनालिसिस का सम जो पाँच नंबर में आता ही है वही आया है। नॉर्मल सवाल है, आपको इंफॉर्मेशंस दी गई हैं, कुछ रेशोज दी गई हैं, आपको ये पांच चीज़ें कैलकुलेट करनी है: share holder fund, stock, debtor, current liabilities और कैश का बैलेंस। क्या क्या दिया हुआ है? इक्विटी शेयर कैपिटल दस lakh, reserve and surplus to share holder funds की रेशो दी हुई है point five, sales divided by share holder funds one point five, current ratio दी हुई है two point five, debtors turnover ratio दी हुई है, स्टॉक वेलोसिटी दिया हुआ है, स्टॉक टर्नओवर रेशो नहीं है उसका उल्टा स्टॉक वेलोसिटी दिया हुआ है, ग्रॉस प्रॉफिट रेशो दिया हुआ है और वर्किंग कैपिटल की टर्नओवर रेशो भी दी हुई है। सबसे पहले निकालना है शेयर होल्डर फंड्स। कैसे निकलेगा शेयर होल्डर फंड्स? यहां से निकल जाएगा। इधर देखो जरा, तो हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे आज। सो अगर आपको सोल्यूशन नहीं करने तो आप आगे बढ़ सकते हैं ना, मैं इस बार सॉल्व भी करूंगा क्योंकि आज पेपर ख़त्म भी हो गए हैं। सो वन ए में आपको सबसे पहले निकालना है क्या? Share holder funds. सो जल्दी जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। शेयर होल्डर फंड्स, हालांकि ये क्वेश्चन इजी था, इसमें कुछ मुश्किल नहीं था। तो बच्चे आपको रेशो दी हुई है reserve and surplus divided by share holder funds is equal to point five. पर ध्यान से देखो, रिजर्व एंड सरप्लस तो कहीं दिए ही नहीं हुए। अगर रिजर्व एंड सरप्लस दिए होते फिर तो दो मिनट में आंसर हो जाता। सो शेयर होल्डर फंड्स कैसे निकालते हैं? Equity share capital plus reserve and surplus is equal to point five. Equity share capital पता है आपको दस लाख, तो reserve and surplus divided by दस lakh plus reserve and surplus is equal to point five. तो रिजर्व एंड सरप्लस किसके बराबर हो गया? पाँच lakh plus point five reserve and surplus. तो बताओ रिजर्व एंड सरप्लस कितना आएगा? रिजर्व एंड सरप्लस आएगा आपका दस लाख, नहीं सॉरी, पाँच lakh divide by point five, दस लाख ही आ रहा है। हाँ ठीक है, दस लाख ही आएगा। तभी तो बच्चे देखो ना, reserve and surplus to share, अब शेयर होल्डर फंड्स बताओ कितने हो गए। शेयर होल्डर फंड्स होता है इक्विटी शेयर कैपिटल दस lakh plus reserve and surplus दस लाख, सो टोटल हो गए बीस लाख। तो reserve and surplus is fifty percent. हालाँकि इसको शॉर्टकट से भी निकाल सकते थे, मैंने थोड़ा मैकेनिकली किया क्योंकि पेपर में आपको ऐसे शो करना पड़ेगा, नहीं तो इसको तो वर्बली भी बोल सकते थे कि शेयर होल्डर फंड्स का fifty percent reserve and surplus है तो फिफ्टी परसेंट शेयर कैपिटल है, तो दोनों दस दस लाख बराबर ही होंगे। पर वो पेपर में ऐसे नहीं ना शो कर सकते, पेपर में आपको ऐसे ही शो करना पड़ेगा। सो ये आपके रिजर्व एंड सरप्लस निकल आए हैं। उसके बाद सब पॉइंट टू मैं थोड़ा तेज़ भी करूँगा क्योंकि जो इजी क्वेश्चन है उस पर ज़्यादा समय नहीं लगाएँगे। स्टॉक निकालना है जी। अब स्टॉक के लिए स्टॉक वेलोसिटी दिया हुआ है। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो का फॉर्मूला क्या होता है? Cost of goods sold divide by average inventory. अब यहाँ एवरेज इन्वेंट्री की जगह क्लोजिंग इन्वेंट्री, तो स्टॉक वेलोसिटी उल्टा होता है, closing inventory divided by C O G S per month. तो उसके लिए पहले आपको सी ओ जी एस निकालना पड़ेगा, उसके लिए पहले आपको सेल्स निकालना पड़ेगा। अब इधर देखो ये रेशो दी हुई है सेल्स, मैं थोड़ा तेज़ बोल रहा हूँ, sales divide by share holder funds 1.5, तो यहाँ से सेल्स निकालते हैं, सेल में से जीपी माइनस करेंगे तो सी ओ जी एस आ जाएगा। सो इधर देखिए, सो रेशो है, सो यहाँ हम कैलकुलेट करेंगे क्या सब पॉइंट टू में स्टॉक, तो sales divided by share holder funds की रेशो क्या है 1.5, तो यहाँ से हम शेयर होल्डर सेल्स निकाल सकते हैं। शेयर होल्डर फंड्स 20 लाख है इज इक्वल टू 1.5, तो बताओ सेल्स कितनी है 30 लाख। सेल्स आ गई आपकी कितनी 30 लाख। अब सेल में से जीपी माइनस कर देंगे, जीपी कितना है 20%। मैं एक बार कैलकुलेशन चेक कर लूँ, वैसे 30 होता है मुझे पता है। सो 30 लाख का 20% 6 लाख। सो ये आ गया आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कितना 24 लाख है ना, माइनस ट्वेंटी परसेंट चौबीस लाख। अब स्टॉक वेलोसिटी मैं समझा नहीं रहा, प्लीज़ ये समझाने वाला ही तो मतलब पेपर तो सॉल्व ही करना है ना, समझा नहीं रहे अभी। तो स्टॉक वेलोसिटी होता है उल्टा, इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो का उल्टा। सो इन्वेंट्री टर्नओवर रेशो होता है C O G S divide by closing stock. So ये आएगा closing stock divided by C O G S into twelve months, तो C O G S per month भी इसको लिख सकते हैं। So close stock velocity two months दिया हुआ है, क्लोजिंग स्टॉक आपको निकालना है, सी ओ जी एस 24 लाख है इंटू ट्वेल्व, तो स्टॉक कितना हो गया बताओ Stock is equal to चौबीस lakh into two by twelve. बच्चे ये सारे वर्बली भी हो जाते हैं, पर मैं आपको थोड़ा डिटेल में करके दिखा रहा हूँ कि आपको पेपर में ऐसे शो करना पड़ेगा। सो चार लाख का आपका स्टॉक निकल के आ गया। वैसे ये इजी क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करने की ज़रूरत थी नहीं। फिर आपसे डेटर्स पूछे हैं। सो डेटर्स के लिए आपको डेटर्स टर्नओवर रेशो दी हुई है। क्या फॉर्मूला होता है? नेट क्रेडिट सेल्स। वैसे तो एवरेज डेटर होता है, पर यहाँ हम क्लोजिंग डेटर्स लेंगे क्योंकि एवरेज डेटर्स का कुछ अता पता नहीं है। सो डेटर टर्नओवर रेशो सिक्स है, सेल टोटल कोई क्रेडिट सेल मान लेंगे, कुछ दिया नहीं हुआ तो thirty lakh divided by debtors. So यहाँ से आपके डेटर्स आ जाएंगे कितने? पाँच lakh. Thirty lakh divide by six, debtors आगे कितने? पाँच लाख। नंबर चार आपसे करंट लाइबिलिटीज पूछे हुए हैं, उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे किसका? करंट रेशो का। करंट रेशो का क्या फॉर्मूला होता है? Current assets divide by current liabilities. Current ratio है 2.5। ना तो करंट एसेट पता है ना ही करंट लाइबिलिटीज, क्योंकि करंट एसेट में स्टॉक डेटर तो पता है, पर करंट एसेट तो और भी हो सकते हैं ना, ज़रूरी थोड़ा स्टॉक और डेटर ही होंगे। तो इसका मतलब करंट एसेट्स हो गए 2.5 टाइम्स ऑफ करंट लाइबिलिटीज। अब हम यूज़ करेंगे वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो का। इस तरह के बहुत क्वेश्चंस क्लास में किए होते हैं। वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो, तो sales divided by net working capital, this is 2.5। Sales आपको पता है, सेल्स कितनी थी आपकी? 30 lakh divided by working capital. तो वर्किंग कैपिटल बताओ कितनी आ गई? 30 लाख डिवाइड बाय 2.5, 12 लाख। अब वर्किंग कैपिटल क्या होती है? Current asset minus current liabilities. So अगर वर्किंग कैपिटल 12 लाख है और करंट एसेट्स है 2.5 times of current liabilities minus current liabilities, तो यहां से हम निकाल लेंगे क्या? Current liabilities. So current liabilities आ गए आपके 8 लाख। तो करंट एसेट्स कितने? लास्ट पार्ट में कैश बैलेंस मांगा है, है ना। तो फिफ्थ पार्ट में आपसे, बच्चे मुझे माफ़ करना अगर कोई कैलकुलेशन एरर ना हो, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी करूंगा। उसके लिए आपको पहले करंट एसेट्स निकालने पड़ेंगे। तो करंट लाइबिलिटीज़ का 2.5 टाइम्स है करंट एसेट्स, तो 20 लाख के करंट एसेट्स हैं, माइनस कर दो इसमें से स्टॉक और माइनस कर दो इसमें से डेटर्स, तो आपका कैश का बैलेंस निकल के आएगा। सो बताइए डेटर्स प-, 5 लाख के थे, स्टॉक 4 लाख का, तो डेटर्स 5 लाख के, स्टॉक 4 लाख का, सो ये आपका निकल के आएगा कौन सा बैलेंस? कैश बैलेंस 11 लाख।
क्लियर है? सो हम पूरा सोल्यूशन इस तरह से करेंगे। सो ये आप लिखना चाहते हैं तो बाद में लिख सकते हैं, ठीक है ना, साथ साथ लिख सकते हैं। मैं एक बार दिखा दूं आपको, आप पॉज करके लिख सकते हैं। पॉज करिए, पॉज करिए, क्योंकि ये मुझे अपने कोर्स में भी अपलोड करना पड़ेगा इसको। पॉज करिए, पॉज करिए, सो बच्चों को लिखने का मौका देना पड़ेगा। पॉज करिए, पॉज करिए। चलिए, सो आराम से इसको पॉज करके सब लिख सकते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये तो इजी क्वेश्चन था, हो जाना चाहिए था। अगला क्वेश्चन पाँच मार्क्स का है। आपको मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस निकालना है under three methods as per Tandon committee lending norms. अब Tandon committee lending norms working capital में हम लोग करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन बी, अब ये क्वेश्चन ज़्यादा, ये पहले भी आता था पर ये ज़्यादातर एक बड़े क्वेश्चन का पार्ट बन के आता था। मैं ये नहीं कह रहा हूँ मुश्किल पेपर आया है, अलग नए क्वेश्चंस आए हैं, अलग तरह के क्वेश्चंस आए हैं। So maximum permissible bank finance निकालना है, मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस। अब टंडन कमेटी के थ्री मेथड्स होते हैं। मेथड वन क्या होता है? Current assets minus current liabilities, उसका 75%। तो अब करंट एसेट्स का टोटल लगा लेते हैं। तो करंट, मैं थोड़ा शॉर्टकट से कर रहा हूँ। करंट एसेट्स में रॉ मटेरियल आ गया 150, डब्ल्यू आई पी आ गया 100। अच्छा, मैं सवाल तो पढ़ा ही नहीं आपके साथ। सो आपको एक बैलेंस शीट दी हुई है, एसेट साइड में fixed assets, raw material, W I P, finish goods, debtor, cash. तो ये सारे आपके करंट एसेट्स हो गए। Equity share capital, retained earning, 11% debenture, public deposit, short term trade creditor, bill payable. तो ये आपकी करंट लाइबिलिटीज हो गई, है ना। सो 150 प्लस 100 प्लस 50 प्लस 125 प्लस 55, तो 980 माइनस फिक्स्ड एसेट्स हटा दो तो 480 के आपके करंट एसेट्स हैं। और करंट लाइबिलिटीज में bills payable plus creditors plus public deposit short term 280, तो 480 माइनस 280 ये आ गया कितना, 200। तो मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस 200 का 75%। क्लियर है?
कितना आता है ये? 150। ये है मेथड वन। सो तीन मेथड हमने किए हुए हैं। क्वेश्चन ये भी इजी था, जिसको मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस आता था। 75% of current assets minus current liabilities. हमने क्लास में जो क्वेश्चंस कराए हुए हैं वो वर्किंग कैपिटल के साथ ही कराए हुए हैं, है ना। एक बड़ा सवाल आता है, उसमें एक छोटा सा पॉइंट होता है कि मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस निकाल दीजिए, यहाँ उसने अलग से पूछ लिया। मैं कह रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में नहीं आता, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये किया नहीं हुआ है। सो 480 का 75% माइनस करंट लाइबिलिटीज, सो 480 का 75% माइनस करंट लाइबिलिटीज, तो 80 लाख। मेथड थ्री, मेथड थ्री कहता है कि करंट एसेट्स में से soft core current assets minus कर दीजिए, फिर उसका 75% माइनस करंट लाइबिलिटीज। मैं एक बार दिखा दूं आपको जहां हमने ये क्लास में किया हुआ है, यहीं कहीं होना चाहिए। हम्म, ये देखो सीधे निकला है। Sorry, hard core current assets minus करने, सॉफ्ट कोर नहीं, मैंने वो गलती से लिखा। Estimated current assets minus hard core current assets, जो भी सॉफ्ट कोर करंट एसेट्स आएंगे उसमें से 25% घटाइए, है ना। तो हार्ड कोर करंट एसेट्स ये नीचे दिए हुए हैं क्वेश्चन में, ये देखो, the total core current assets are assumed to be 30 lakhs, तो वो मैंने नोट्स से लिखा। So hard core current assets minus करेंगे ना। सो करंट एसेट्स हैं आपके कितने, 480, हार्ड कोर करंट एसेट्स हैं 30, उसका 75% minus current liabilities. So 480 minus 30 into 75% minus 280, 57.5 lakhs. Clear है? सो कोई मुश्किल सवाल नहीं था ये। जिसको भी ये टंडन कमेटी रिकमेंडेशंस के तीनों मेथड पता है। पहला, वर्किंग कैपिटल में से 25% माइनस कर दीजिए, मैंने 75% ये वाला किया। दूसरा, 75% of current assets minus current liabilities, और तीसरा इसके सबके लॉजिक्स होते हैं, वो हमने क्लास में डिस्कस किए हुए हैं। सो ये था जी आपका पहला सवाल जो कि मुश्किल नहीं था। और तीसरे में तो इन्होंने एक गिफ्ट दे दिया बच्चों को। ये देखो, ये कॉस्टिंग का क्वेश्चन पूछ लिया। हालांकि inventory management working capital management का ही हिस्सा होता है। सो इन्होंने कॉस्टिंग का क्वेश्चन पूछ लिया है। आपको रीऑर्डर लेवल निकालना है, ईओक्यू निकालना है और फिर बताना है कि कंपनी को डिस्काउंट ऑफर एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं। ये मैं सॉल्व नहीं करूंगा, ये कॉस्टिंग का ही क्वेश्चन है।
सो वहाँ आप लोगों ने अच्छे से ये किया हुआ है। सो ये इन्वेंट्री मैनेजमेंट का क्वेश्चन एफएम में पूछ लिया, पूछे जा सकता है क्योंकि ये वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट का हिस्सा है। क्या हम इसको क्लास में अलग से कराते हैं? नहीं, हम सिर्फ इतना बोलते हैं कि इन्वेंट्री मैनेजमेंट हमने ऑलरेडी मटेरियल कॉस्टिंग में, सीए इंटर कॉस्टिंग में किया होता है। सो अगर आएगा तो वहीं से ही आएगा और सेम वैसा ही क्वेश्चन आ गया। एक रीऑर्डर लेवल निकालना है, ईओक्यू निकालना है और फिर बताना है कि डिस्काउंट ऑफर एक्सेप्ट किया जाए या नहीं किया जाए। अब देखो ना, लीक से हटके है, ये कभी भी नहीं आया आज तक। इन्वेंट्री मैनेजमेंट का क्वेश्चन एफएम में कभी भी नहीं आया आज तक। मैंने ये नहीं बोला मुश्किल पेपर है, लीक से हटके क्वेश्चंस आए हैं, नॉर्मल सवाल नहीं पूछे जो आज तक मतलब important list of important questions में घूमते हैं। जैसे वर्किंग कैपिटल से क्वेश्चन आता है रिसीवेबल्स मैनेजमेंट का, वो नहीं आया, उसने इन्वेंट्री मैनेजमेंट डाल दिया, पर क्वेश्चन बहुत ईजी था। अब किसी को हो सकता है भूल ही गया हो, क्योंकि हमने अलग से तो ये कराया नहीं होता, तो हो सकता है किसी को भूल गया हो, तो उसको हो सकता है इसमें दिक्कत ना आ गई हो, क्योंकि जो ग्रुप वन ग्रुप टू अलग अलग देते हैं उसको याद ही ना आए रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला क्या था, है ना। Normal consumption into normal reorder period plus safety stock, safety stock zero था इसमें, है ना। तो ये दिक्कत हो सकता है E O, E O Q two C O divide by जो आपका जो कैरिंग कॉस्ट होता है, two C O divide by C. So ठीक है, आ गया तो आ गया, क्या कर सकते हैं, है ना। आ सकता है ग्रुप वन में सी ए इंटर कॉस्टिंग में ये क्वेश्चन किया होता है, तो ये हम सॉल्व नहीं करेंगे क्योंकि ये एफएम का क्वेश्चन है ही नहीं। हाँ, एफएम के सिलेबस का पार्ट है, आया, बहुत अच्छी बात है। वन डी, इसने हो सकता है बच्चों को परेशान किया हो। आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं एक बार। P Limited is considering a project with the following details. Initial project cost है एक लाख, ये न्यू सम है, सम चारों ही नए हैं, सम चारों ही नए हैं, पर मुश्किल नहीं थे, ठीक है। हाँ, जिस तैयारी पे डिपेंड करता है, मैं फिर कहता हूँ किसी के लिए यही पेपर मुश्किल है, किसी के लिए यही पेपर इजी है। अल्टीमेटली आपकी प्रिपरेशन के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपके लिए ये पेपर इजी था या मुश्किल था। इनिशियल प्रोजेक्ट कॉस्ट एक लाख है, एनुअल कैश इनफ्लो तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार, प्रोजेक्ट लाइफ है चार साल, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है टेन परसेंट। ये रिस्क एनालिसिस का क्वेश्चन है, risk analysis in capital budgeting का क्वेश्चन है। सेंसिटिविटी एनालिसिस करना है, क्या करना है? सेंसिटिविटी एनालिसिस करना है। So measure the sensitivity of the project to change in initial project cost and annual cash inflow. दो चीजों का सेंसिटिविटी एनालिसिस करना है, एक इनिशियल प्रोजेक्ट कॉस्ट का और एक एनुअल कैश इनफ्लो का। अब मेन चीज देखो, considering each factor at a time, वो तो सेंसिटिविटी में होता ही है, such that the NPV becomes zero. यहां बच्चे जरूर फंसे होंगे, such that the NPV become zero. Sir क्यों फंसे होंगे, आपने कराया नहीं था? बिल्कुल कराया था।
सेंसिटिविटी एनालिसिस के दो अप्रोच होते हैं, याद करो। एक होता है शॉक अप्रोच, एक होता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी अप्रोच। क्या हमने दोनों किए थे? यस किए थे। मेनली क्वेश्चन स्टडी मटेरियल में शॉक अप्रोच के हैं, एक question margin of safety approach का भी स्टडी मटेरियल में है। तो इस सवाल में उन्होंने मार्जिन ऑफ सेफ्टी अप्रोच पूछ लिया। सो मैं दिखा दूं कि हमने क्लास में किया था, ये देखिए, this is margin of safety approach of sensitivity analysis. क्या होता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी अप्रोच? कि किस प्रोजेक्ट वेरिएबल में कितना बदलाव आ जाए कि एनपीवी जीरो हो जाए। अब वो तो जब मार्जिन ऑफ सेफ्टी अप्रोच समझेंगे तभी पता लगेगा, अभी तो सॉल्व करने बैठे हैं। सो कैसे निकालते हैं इसमें सेंसिटिविटी परसेंटेज? इजी होता है, NPV divided by present value of input variable. पर बात वही है, जिसको ये क्वेश्चन आ, जिसको ये अप्रोच अच्छे से आती, because ज़्यादातर शॉक अप्रोच ही करते हैं कि दस परसेंट से शॉक दे दो उल्टा, कि वेरिएबल कॉस्ट बढ़ जाए या फिक्स्ड कॉस्ट बढ़ जाए या रेवेन्यू कम हो जाए, दस परसेंट से शॉक दे दो उल्टा। पर वो यहाँ नहीं चलना था, यहाँ उसने एनपीवी ज़ीरो वाला कॉन्सेप्ट पूछ लिया था। सो हमने किया हुआ था क्लास में, इजी था, जिसने किया हुआ था उसके लिए इजी था। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। सो क्वेश्चन नंबर, अब देखो ना ये कम आता है, आज तक सेंसिटिविटी का क्वेश्चन शॉक अप्रोच पे ही आया है, तो वो ये लिस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में नहीं आया होगा ना, पर ये आ गया। देखो सब करना पड़ता है, इस बात को समझो। तो सेंसिटिविटी परसेंटेज, अच्छा सबसे पहला काम होता है कि एनपीवी निकालो। क्वेश्चन ने आपसे क्या पूछा है देखो, उसने सीधा सेंसिटिविटी पूछ लिया, पर पहला काम होता है कि एनपीवी निकाल लीजिए। ओहो, सो आइए पहले हम इसमें एनपीवी निकाल लेते हैं। कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी, तो पीवीसीआई निकालना पड़ेगा, Y one, Y two, Y three, Y four. Question में टेन परसेंट के फैक्टर्स दिए हुए हैं, ना भी दिए हों सो अपन काम चला सकते हैं, पर यहाँ चार साल के फैक्टर्स आपको दिए हैं, उसने जानबूझ के पाँच साल के दिए हैं। सो प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार। टेन परसेंट के फैक्टर्स ऐसे तो याद ही होते हैं ना, point nine zero nine, point eight two six, point seven five one, point six eight three. So thirty thousand into point nine zero nine, two seven two seven zero, forty thousand into point eight two six, double three zero four zero, fifty thousand into point seven five one, three seven five five zero, sixty thousand into point six eight three, four zero nine eight zero. माफ़ करना अगर कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक हो जाए तो माफ़ करिएगा, क्योंकि मैं चेक नहीं कर रहा ना, मैं एक बार में बस करके छोड़ रहा हूँ।
कॉन्सेप्ट देखिएगा बस, कैलकुलेशन के चक्कर में नहीं पड़ना। पीवीसीओ सीधे ही दिया हुआ है सवाल में 1 लाख, जिसको तो आता था तो ये क्वेश्चन बहुत इजी था, पर आना ज़रूरी है। एनपीवी 38840। सर ये भी न्यू क्वेश्चन था? यस, ये भी न्यू क्वेश्चन था। क्वेश्चन सारे ही नए आए हैं, मैं फिर कह रहा हूं क्वेश्चन सारे ही नए आए हैं, तो मैं वन टू वन बुक से मार्क नहीं करा पाऊंगा। हालांकि अब देखो ये किया तो हुआ है हमने शॉक अप्रोच पर, हमने इस तरह का क्वेश्चन किया था, ये देखो हमने एग्जाम्पल बना के कराया था, वैसा ही है, बस उसने कैश फ्लो दिए हैं, हमने तो कैश फ्लो निकाले थे, उसने कैश फ्लो दिए हुए हैं, हमारे सवाल थोड़े बड़े थे। फिर हमने एक और भी किया था, उसमें भी रनिंग कॉस्ट वगैरह का क्वेश्चन था। सो किए हुए हैं, पर मैं ये वन टू वन बुक से मार्क नहीं करा सकता, कॉन्सेप्ट सारे करे होते हैं। आइए जी, तो सेंसिटिविटी परसेंटेज कैसे निकालते हैं, प्लीज उसी को समझ में आएगा जिसको ये अप्रोच आती है। NPV divided by present value of input variable, NPV divided by present value of input variable. तो दो चीजों का सेंसिटिविटी चेक करना था। पहला प्रोजेक्ट कॉस्ट, वैसे बता दूं इसका अर्थ क्या होता है कि प्रोजेक्ट कॉस्ट कितने से बढ़ जाए कि एनपीवी जीरो हो जाए। अब एनपीवी है 38840, तो बचाओ प्रोजेक्ट कॉस्ट कितने से बढ़ जाए तो एनपीवी जीरो हो जाए, three eight four, three double eight four zero, इतने से प्रोजेक्ट कॉस्ट बढ़ा दीजिए एनपीवी जीरो हो जाएगा। तो three double eight four zero divided by present value of input variable कितना है, 1 लाख। प्रोजेक्ट कॉस्ट 1 लाख है, उसकी पीवी भी 1 लाख है, तो इसकी सेंसिटिविटी है 38.84। मतलब अगर प्रोजेक्ट कॉस्ट 38.84% से बढ़ जाए तो आपकी एनपीवी है जो जीरो हो जाएगी। अगर प्रोजेक्ट कॉस्ट 38.84% से बढ़ जाए तो आपकी एनपीवी जो है वो जीरो हो जाएगी। सो देखते हैं कौन ज़्यादा सेंसिटिव है। B, annual cash inflow, annual cash inflow. So NPV divided by present value of cash inflow. तो कैश इनफ्लो कितने से घट जाएं कि आपकी एनपीवी जीरो हो जाएगी। तो इसकी प्रेजेंट वैल्यू है one three double eight four zero. So ये 27.97% से घट जाए तो आपकी एनपीवी जो है वो जीरो हो जाएगी। तो कौन ज़्यादा सेंसिटिव है? एनुअल कैश इनफ्लो ज़्यादा सेंसिटिव है ना, जो कम परसेंटेज पे एनपीवी को जीरो कर देता है वो ज़्यादा सेंसिटिव होता है। और पार्ट बी में यही पूछा है, identify which of the two factors the project is more sensitive, है ना। तो annual cash inflow is more sensitive. So जितना लीस्ट परसेंटेज चेंज वो उतना ज़्यादा सेंसिटिव होता है। Annual cash inflow is more sensitive. पता है मैं हमेशा वन टू वन बुक से मार्क कराता होता हूँ क्वेश्चन कि देखो ये वाला क्वेश्चन आया, ये वाला क्वेश्चन आया, पर इस बार आप नहीं कर सकते, इस बात को समझो।
क्यों? क्योंकि बिल्कुल छपके सवाल नहीं पूछे उसने, उसने नए क्वेश्चंस पूछे हैं, कॉन्सेप्ट सारे किए हुए हैं बट क्वेश्चंस नहीं पूछे हैं। क्लियर है? सो ये क्या खुल गया। सो ये था जी आपका फर्स्ट क्वेश्चन। चारों ही सवाल नए थे एक हिसाब से देखा जाए, कुछ भी सीधा साधा नहीं था, न्यू क्वेश्चंस थे सारे के सारे। चलिए जी क्वेश्चन नंबर टू, ये लेवरेज का क्वेश्चन है, ये पुराना सवाल है, बुक का क्वेश्चन है। Details of a company for the year ended 31 March 2022 are given below. Sales दी हुई हैं, पीवी रेशियो दिया हुआ है, फिर भी इसमें एक दो पॉइंट नए हैं। नए नहीं मतलब क्वेश्चन थोड़ा सा अलग किया गया, मैं बुक पे नहीं जाने वाला, हम सॉल्व भी करेंगे तो बुक पे जाके क्या करना है, मैं बुक पे जो सिमिलर भी है हम उसको भी सॉल्व करेंगे। Fixed cost excluding interest, 10% debt, equity share capital, income tax rate दिया हुआ है, रिक्वायर्ड क्या क्या निकालना है। कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड निकालो और ईपीएस निकालो, तो आरओआई मांगा है और ईपीएस मांगा है। हाँ, तो इसके लिए इनकम स्टेटमेंट बनानी पड़ेगी। सेल इनटू पीवी रेशियो करोगे तो कंट्रीब्यूशन आ जाएगा, minus fixed cost minus interest minus tax करोगे तो आपका पैट आ जाएगा, divide by number of shares करोगे तो ईपीएस आ जाएगा। Does the company have favourable financial leverage? Favourable financial leverage कब होता है? When ROI is greater than rate of interest. अब मैं प्लीज समझा नहीं पाऊंगा क्योंकि यहाँ मैं सिर्फ सॉल्व करवा रहा हूँ, कॉन्सेप्ट सारे सबने क्लासेस में करे होते हैं जो भी पेपर देखे है। Calculate operating and combined leverage, operating leverage और कंबाइंड लेवरेज बताइए। Calculate percentage change in EBIT if sales increases by 10%। At what level of sales EBT of the company will be equal to 0। So ये आपको ओवरऑल ब्रेक इवन पॉइंट निकालना है लास्ट पार्ट में। सो ये पांचों पार्ट किसी एक क्वेश्चन में इकट्ठे नहीं दिखते, क्लास में जो किया उसमें ये तीन अलग हैं और ये दो अलग हैं, उसने पांचों एक में ही पूछ लिए। हाँ तो ठीक है, क्या दिक्कत है। तो वन टू वन मार्क कराने को ये भी क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि जो क्लास में किया उसमें पहले तीन पार्ट अलग सवाल के हैं, ये दो पार्ट अलग सवाल के हैं, तो उसने एक ही क्वेश्चन में पूछ लिए। सो आइए हम इसको भी सॉल्व कर लेते हैं जल्दी से। क्वेश्चन नंबर टू, तो सबसे पहला काम होता है कि इनकम स्टेटमेंट बना लीजिए। पता है एसी हो गया बंद, मुझे लग रही गर्मी। इनकम स्टेटमेंट बना लीजिए। आइए जी, तो सेल्स दी हुई है, रुपीज इन लैक्स में बना लेते हैं, 86 लाख। वेरिएबल कॉस्ट या सीधा कंट्रीब्यूशन ही निकाल देते हैं, वेरिएबल कॉस्ट क्या करनी है। सेल्स इनटू पीवी रेशियो, तो 86 इंटू 35%, 30.1 minus fixed cost 10 lakh. So ये आ गया आपका ईबीआईटी कितना है 20.1 लाख माइनस इंटरेस्ट 5.5 लाख। सो ये आ गया आपका EBT. सो 20.1 माइनस 5.5, 14.6। मैं फिर कह रहा हूँ कैलकुलेशन एक्सक्यूज़ करिएगा। टैक्स है जी 40%, तो माइनस 40% करके हम सीधा पैट लिख रहे हैं 8.76। मैं कैलकुलेशन फिर भी एक बार चेक कर लूँ। 86 into thirty five percent minus ten minus five point five, fifty five का टेन परसेंट माइनस फोर्टी परसेंट, तो एट पॉइंट सेवन सिक्स। तो दो चीज़ें मांगी हैं, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी कि आर ओ आई मांगा है। सो इसका फॉर्मूला क्या होता है, E B I T divided by capital employed. अब ई बी आई टी कितना है, this is your E B I T 20.1, और कैपिटल एम्प्लॉयड में सिर्फ इक्विटी शेयर कैपिटल ही है बस 75 lakh into 100। So 20.1 divide by 75, 26.8%। और फिर आपसे ई पी एस मांगा है, so PAT divided by number of share, तो 75 डिवाइड बाय 10, 7.5, 8.76 डिवाइड बाय 7.5, 1.168 पर शेयर। प्लीज़ अगर कोई कैलकुलेशन में मिस्टेक हुई है तो माफ़ करिएगा। बी पार्ट में क्या मांगा है, क्या फेवरेबल फाइनेंशियल लेवरेज है, तो देखो आपका आर ओ आई है 26.8% और आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है 10%, तो बिल्कुल फेवरेबल है। मतलब आप 10% पे उधार लेके 26% कमा रहे हैं तो आपको फ़ायदा ही है ना। तो सिंस, या ऐसे लिख देते हैं फेवरेबल, मैं कौन सा पेपर दे रहा हूँ, शॉर्ट में लिख देते हैं, है ना। सी पार्ट में क्या मांगा है, ऑपरेटिंग लेवरेज। क्या होता है operating leverage, contribution divided by EBIT. So 30.1 divided by 20.1, 1.4975। और डिग्री ऑफ कंबाइंड लेवरेज क्या होता है ये, कंट्रीब्यूशन divided by EBT, है ना। सो 30.1 डिवाइडेड बाय 14.60, यही है ना? यस, 2.0616। फिर डी पार्ट में पूछ रहा है परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी बताओ if sales increases by 10%। अगर सेल 10% से बढ़ेगा तो ईबीआईटी कितने से बढ़ेगा? तो वो डिपेंड करेगा ऑपरेटिंग लेवरेज पे, है ना। तो परसेंटेज चेंज इन ईबीटी, ईबीआईटी, बच्चे मैं समझा नहीं रहा हूँ, सिर्फ सॉल्व करवा रहा हूँ, ध्यान रखना। परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी, अगर सेल 10% से बढ़ेगा तो ईबीआईटी 1.4975 से बढ़ेगा। तो 10 into one point four nine seven five that is 14.975% से आपका ईबीआईटी बढ़ेगा। ईबीआईटी और सेल्स का रिलेशनशिप कौन बताता है? ऑपरेटिंग लेवरेज बताता है। फिर ई पार्ट में कह रहा है at what level of sales EBT will be zero. At what level of sales your EBT will be zero. तो आपको ओवरऑल ब्रेक इवन पॉइंट मांगा है। पहला होता है ऑपरेटिंग ब्रेक इवन पॉइंट, वो बताता है at what level of sales EBIT will be zero. दूसरा होता है financial break even point, at what level of EBIT EBT will be zero. तीसरा होता है at what level of sales EBT will be zero, overall break even point. So overall break even point, so कैसे निकालते हैं? Fixed cost plus interest divide by PV ratio. Fixed cost plus interest divided by PV ratio. So आपकी फिक्स्ड कॉस्ट है 10 लाख, इंटरेस्ट है 5.5, पीवी रेशियो है 35%। सो 15.5 डिवाइड बाय 35%, सो 44.29 लैक्स, 44.29 लैक्स। क्लियर है जी? सो ये था जी आपका क्वेश्चन नंबर 2। इजी सवाल था, जिसने भी किया होगा वो आराम से इसको कर लेगा। लिख लीजिए, पॉज करिए, ऊपर कर रहे हैं, thank God light आ गई है, पॉज करिए। चलिए सो आराम से इसको बच्चे पॉज करके लिख लीजिए। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो इसको नया सवाल नहीं बोल सकते थे, किया हुआ क्वेश्चन था, बट ठीक है, एक ही क्वेश्चन में उसने 5 पॉइंट मांग लिए 10 मार्क्स में, फिर भी ठीक सवाल था ये। Question number 3, capital budgeting, again a new sum.
एक नया सवाल था, आइए सॉल्व करते हैं। ये सबसे अच्छा सवाल था। Alpha limited is manufacturer of computers, तो मैं फास्ट सॉल्व कर रहा हूँ प्लीज़, ठीक है ना, क्योंकि मुझे समझाना नहीं है, मुझे सिर्फ करके दिखाना है। It wants to introduce artificial intelligence while making computers. The estimated annual savings from introduction of artificial intelligence is as follows. तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लेके आएगा तो उसकी कुछ सेविंग होगी। Reduction of 5 employees with annual salary of 3 lakh each, तो 15 लाख रुपए की यहाँ पर एनम सेविंग होगी। Reduction of 3 lakh in production delays caused by inventory problem. अब ये पता नहीं है कि पर एनम है कि क्या है, नहीं एनुअल सेविंग्स ही दी हुई है, ठीक है, सब कुछ पर एनम है, सब कुछ पर एनम है। 3 लाख रुपया पर एनम ये भी सेव होगा। रिडक्शन इन लॉस्ट सेल्स 2.5 लाख रुपया पर एनम ये भी सेव होगा। Gain due to timely billing 2 lakh रुपए पर एनम ये भी सेव होगा। सो टोटल सेविंग्स आपकी निकल आएँगी। परचेज प्राइस है सिस्टम का 20 लाख, इंस्टॉलेशन कॉस्ट है 1 लाख, सो टोटल हो गया 21 लाख। 80% purchase price will be paid in the year of purchase and remaining will be paid in the next year. तो इस पे भी आपको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर लगाना पड़ेगा। The estimated life is 5 years and it will be depreciated on a straight line basis. However, the operation of the new system require 2 computer specialists with annual salary of 5 lakh per person. So दो बंदे और भी चाहिए। In addition to the above, the annual maintenance and operating cost for 5 years as below. So 5 साल की मेंटेनेंस एंड ऑपरेटिंग कॉस्ट, और यह है था खतरनाक point, maintenance and operating costs are payable in advance. पूरे कैपिटल बजटिंग में हमारी अजम्पशन होती है कि all cash flows incurred at the year end. वो कह रहा है नहीं, maintenance and operating cost advance में पे करना है, तो ये हो सकता है यहाँ दिक्कत आई हो। कंपनी का टैक्स रेट है 30% और रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न है 15%, और 15% के फैक्टर्स आपको चाहिए, ये 10-12 वाले तो चाहिए नहीं। वो कह रहा है एनपीवी निकालो और प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स निकालो। सो सिर्फ बच्चे सीएफएटी कैलकुलेट करना था, कैश इनफ्लोज कैलकुलेट करने थे और कुछ भी नहीं था। तो आइए एक बार मैं जल्दी से आपको कैश इनफ्लोज कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ। सो कैलकुलेशन ऑफ सीएफएटी, तो सीएफएटी कैलकुलेट करना था बस, और कुछ भी नहीं था। सो 5 साल का बना लेते हैं, हालाँकि अलग-अलग ही बनाना पड़ेगा क्योंकि मेंटेनेंस कॉस्ट हर साल की अलग-अलग है।
सो इसने आपसे कैश फ्लोज कैलकुलेट करवाए, नया सवाल था, मुश्किल नहीं था, पर हाँ जिसको ये कैश फ्लो कैलकुलेशन करने से परहेज होता है उसको दिक्कत आई होगी। हमने तो पचासों सवाल करा रखे होते हैं क्लास में जहाँ हम कैश फ्लोज की कैलकुलेशन करते हैं। तो सबसे पहले बच्चे savings A, so reduction of five employees with annual salaries of three lakh each, तो एक साल के पंद्रह लाख बचेंगे आपके, है ना। सो मैं यहाँ टोटल लगा रहा हूँ सेविंग्स का, क्योंकि हर साल की सेविंग्स निकालनी पड़ेंगी। एक साल के पंद्रह लाख बचेंगे आपके, ध्यान रखिएगा। तीन लाख आपके प्रोडक्शन डिले के कारण बचेंगे, फिर आपके ढाई लाख लॉस्ट सेल के कारण बचेंगे, और फिर दो लाख आपका gain due to timely billing होगा। तो ये आपकी सेविंग आ जाएगी बाईस लाख पचास हज़ार। ये आपकी हर साल की सेविंग आ गई बाईस लाख पचास हज़ार। सो नए सवाल पूछे, मुझे अच्छा लगता है जब नए सवाल पूछे जाते हैं, पर स्टूडेंट के लिए उतना अच्छा नहीं होता। बी, अब इसमें से खर्चे माइनस करिए। सबसे पहला खर्चा है सैलरीज का। सो आपको दो स्पेशलिस्ट हायर करने पड़ेंगे, एनुअल सैलरी है पाँच लाख पर पर्सन, तो साल की हो गई दस लाख। सो, सो सर इसको आप एन्यूटी की तरह बना देते, बच्चे मेंटेनेंस कॉस्ट हर साल की अलग अलग है ना, तो एन्यूटी की तरह बना नहीं सकते। तो ये एक दस लाख रुपए का खर्चा है। उसके अलावा मेंटेनेंस कॉस्ट, अब यहाँ फंसेंगे सारे और हम भी फंस चुके हैं क्योंकि हमने कॉलम नहीं बनाया। टाइम पीरियड ज़ीरो का यहाँ एक कॉलम बनेगा, क्योंकि मेंटेनेंस कॉस्ट जो पहले साल की है वो टी ज़ीरो पे पे होगी, दूसरे साल की टी वन पे पे होगी, तीसरे साल की टी थ्री पे पे होगी। इस तरीके से मेंटेनेंस कॉस्ट का कार्यक्रम चलना है। यहाँ एक काम करते हैं, हम चार साल की मेंटेनेंस कॉस्ट यहाँ लिख लेते हैं, एक साल की अलग ले लेंगे। वो ठीक है, जैसे मर्जी कर लो, क्या फ़र्क पड़ता है। तो C, maintenance cost is payable in advance. So पहली मेंटेनेंस कॉस्ट बच्चे टी ज़ीरो पे आएगी, यहाँ मान लो टी ज़ीरो है आज, तो दो लाख, मैं इसको लूँगा नहीं, मैं इसको अलग से ले लूँगा। दूसरे साल वाली फर्स्ट ईयर के एंड में ना एडवांस में पे करनी है। So one lakh eighty thousand, one lakh sixty thousand, one lakh forty thousand और वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब पता नहीं इंस्टीट्यूट क्या करता है, पर मतलब तो इसका यही होता है कि मेंटेनेंस और ऑपरेटिंग कॉस्ट अगर एडवांस में पेबल है, मैं ये दो लाख को आफ्टर टैक्स करके इसको मैं आउटफ्लो में कंसिडर कर लूँगा, तो मैं इसको यहाँ नहीं ले रहा, क्योंकि यहाँ लूँगा तो आपको दिक्कत आ जाएगी इनकम। आप यहाँ भी लेके कर सकते हैं, उसमें कुछ मुश्किल नहीं है, उसका फैक्टर वन होगा, पर उस पर टैक्स में आपको दिक्कत आ जाएगी, सब मैं इसको आउटफ्लो में ले लूँगा, ठीक है। सो ये आ गया जी आपका कैश फ्लो बिफोर डेप्रिसिएशन।
A minus B minus C. So बाईस लाख पचास हज़ार माइनस दस लाख माइनस एक लाख अस्सी हज़ार, टेन लाख सेवेंटी थाउजेंड। बारह लाख पचास हज़ार माइनस एक लाख साठ हज़ार, टेन लाख नाइन्टी थाउजेंड। बारह लाख पचास हज़ार माइनस एक लाख चालीस हज़ार, ग्यारह लाख दस हज़ार। बारह लाख पचास माइनस एक बीस, ग्यारह लाख तीस हज़ार और लास्ट में बारह लाख पचास हज़ार। मुझे नहीं पता अब इंस्टीट्यूट इसको कैसे करने वाला है। Tax at the rate of thirty percent, अच्छा सॉरी, पहले तो डेप्रिसिएशन लगेगी, माइनस डेप्रिसिएशन। इक्कीस लाख का एसेट था शायद, यस, सैल्वेज वैल्यू कोई थी नहीं, कुछ नहीं दिया हुआ, और स्ट्रेट लाइन बेसिस पे डेप्रिसिएशन है। सो इक्कीस लाख डिवाइड बाय फाइव, चार लाख बीस हज़ार हर साल की आपकी डेप्रिसिएशन है। इसमें तो खास करके कैलकुलेशन को एक्सक्यूज़ करिएगा, सिर्फ प्रोसेस को समझिएगा कि सवाल होना कैसे था। मैं पूरा नहीं करूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। या देखते हैं कैश फ्लो बिफोर टैक्सेस दस लाख सत्तर माइनस चार बीस, six lakh fifty thousand, ten lakh ninety minus चार बीस, six lakh seventy thousand, eleven lakh ten thousand minus चार बीस, six lakh ninety thousand, seven lakh ten thousand, यही है, ग्यारह लाख तीस हज़ार माइनस चार बीस, सेवन टेन, बारह पचास माइनस चार बीस, एट थर्टी। अब हम सीधा सी एफ ए टी निकाल सकते हैं। नहीं, पहले टैक्स लगाइए इस पे, at the rate of forty percent, thirty percent. So eight thirty का thirty percent, two lakh forty nine thousand, seven ten का thirty percent, two lakh thirteen thousand, six ninety का thirty percent, two lakh seven thousand, six seventy का thirty percent, two lakh one thousand, six fifty का thirty percent, one lakh ninety five thousand. So यहाँ से आपका सी एफ ए टी आ जाएगा। कैसे निकालोगे? Cash flow before depreciation minus tax, है ना। सो दस लाख सत्तर हज़ार minus one ninety five, Eight lakh seventy five thousand, दस लाख नब्बे हज़ार minus two lakh one thousand, eight lakh eighty nine thousand. मैं फिर कह रहा हूँ कैलकुलेशन के लिए माफ़ी है अगर गलती हो जाए तो, क्योंकि मैं चेक नहीं कर रहा कैलकुलेशन। मुझे प्रोसेस बताना है कि सवाल कैसे होने थे बस। नाइन लाख सेवनटीन थाउजेंड, बारह लाख पचास हज़ार minus two forty nine, one double zero one triple zero. तो यही मेन काम था जी, यही मेन काम था कि आपको क्या निकालने थे, सी एफ ए टी निकालने थे, कैश फ्लो आफ्टर टैक्सेस निकालने थे बस, और कुछ भी नहीं था। अब तो बस एन पी वी निकालनी है और उसके लिए अपना फॉर्मेट होता है, मैं कैलकुलेशन नहीं करूँगा, दिखा देता हूँ क्या क्या आना था। Particulars, time period, present value factor, cash flow और प्रेजेंट वैल्यू। पर्टिकुलर्स में सबसे पहले कैश आउटफ्लोज और उसमें सबसे पहले कॉस्ट ऑफ मशीन है ना, कॉस्ट ऑफ द सिस्टम। अब ज़ीरो और वन दो बार पैसा पे किया है, एट्टी परसेंट तो आपने अभी पे किया है और बाकी एक नेक्स्ट ईयर पे करेंगे। सो बीस लाख का एट्टी परसेंट, सोलह लाख यहाँ पे करेंगे, चार लाख अगले साल पे। तो ज़ीरो का फैक्टर वन और दूसरा फैक्टर दिया हुआ है नीचे पंद्रह परसेंट का पॉइंट एट सेवन ज़ीरो। ये ध्यान से करना था, क्लियर है। फिर उसकी कोई इंस्टॉलेशन कॉस्ट भी थी, ये तो इंस्टॉलेशन तो आज ही हो गया होगा। टाइम पीरियड ज़ीरो फैक्टर वन कितना, एक लाख। फिर एक मेंटेनेंस कॉस्ट हमें टाइम पीरियड ज़ीरो वाली यहाँ लेनी पड़ेगी नेट ऑफ टैक्स करके। सो मेंटेनेंस कॉस्ट मैं ऐसे कर रहा हूँ, आप किसी और तरीके से भी कर सकते हैं। सो दो lakh into one minus tax rate, time period zero factor one, so ये आएगा आपका एक लाख चालीस हज़ार। तो मैंने इसको आउटफ्लो में जोड़ दिया क्योंकि ये सारे टाइम पीरियड ज़ीरो के चल रहे थे, सो हमने दो लाख को यहाँ जोड़ दिया। सो ये आ जाएगा आपका पी वी सी ओ। ये खुद से कैलकुलेट करिएगा जो भी आ रहा है, या कर ही देते हैं जहाँ इतना की है। बी में cash inflows C F A T one two three four five, यहाँ factor eight seven zero seven five six six five eight five seven two four nine seven. So ये वाले eight seventy five, eight eighty nine, eight seventy five, eight eighty nine, nine lakh three thousand, nine lakh seventeen thousand, और one double zero one triple zero. So यहाँ से आप एनपीवी निकाल सकते हैं। ये आपका पीवीसीआई आ जाएगा टोटल बी, और एनपीवी आप निकाल लीजिएगा बी माइनस ए। और फिर प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स कैसे निकालते हैं? PVCI divided by PVCO. So ये क्वेश्चन इजी था, जिसको कैश फ्लो अच्छे से निकालने आते हैं। ये एडवांस वाले पॉइंट्स में शायद कोई बच्चा फंस गया हो, क्योंकि जो पहले साल वाला है वो टी ज़ीरो पे पे होना है, जो दूसरे साल वाला है वो टी वन पे पे होना है, जो तीसरे साल वाला है वो टी टू पे पे होना है। इस तरीके से था, बाकी तो ओके ही था। ठीक है जी। सो ये था जी आपका कैपिटल बजटिंग। लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, पॉज करिए, ऊपर करेंगे, पॉज करिए। मुझे नहीं पता कैलकुलेशन सही है कि गलत है, पर प्रोसेस को देखिएगा। पॉज करिए, चलिए। सो आराम से इसको बच्चे पॉज करके लिख लीजिएगा। हो सकता है कईयों ने इसको चॉइस में छोड़ा भी हो, पर छोड़ने वाला एक और भी था। <laughs> क्वेश्चन नंबर फोर पे आइए, ये भी न्यू सम था। सारे ही क्वेश्चन नए आए हैं बच्चे, सारे ही क्वेश्चन नए आए हैं। ये कैपिटल स्ट्रक्चर का क्वेश्चन था, ये नहीं है कि आप कर नहीं सकते थे, ये मैंने भी तो किए ही हैं और ये सारे क्लास में किए होते हैं, पर क्वेश्चन नए थे, क्वेश्चन नए थे, क्वेश्चन पुराने नहीं आए इस बार। दस नंबर का सवाल आया है, आइए ज़रा पढ़ते हैं। Particulars related to Raj Limited for the year ended इकतीस March 2022 are given as follows. Output दिया हुआ है नॉर्मल कैपेसिटी का एक लाख, सेलिंग प्राइस चालीस रुपये, वेरिएबल कॉस्ट बीस रुपये, फिक्स कॉस्ट दस लाख। ये इकतीस मार्च 2022 का डेटा है। The capital structure of the company as on इकतीस March 2022 is as follows. Equity share capital, reserve and surplus और करंट लाइबिलिटीज। ये उसका एग्जिस्टिंग कैपिटल स्ट्रक्चर है। Raj Limited has decided to undertake an expansion project to use the market potential that will involve 20 lakh. तो वो 20 लाख रुपए खर्चा करके अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना चाहता है। The company expects an increase in the output by 50%. Company को लगता है कि आउटपुट 50% से बढ़ जाएगी, तो जो एक लाख है वो डेढ़ लाख हो जाएगी। फिक्स्ड कॉस्ट पाँच लाख से बढ़ जाएगी और वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट 15% से घट जाएगी, तो स्केल का बेनिफिट मिलेगा। Additional output can be sold at the existing selling price, तो सेलिंग प्राइस आपका सेम रहेगा। एक्चुअली में क्या होता है, जब भी कैपिटल स्ट्रक्चर का क्वेश्चन आता है तो हमें एस्टिमेटेड ईबीआईटी निकालना होता है और वो हम आरओआई को यूज करके निकालते होते हैं, पर इस सवाल में डेटा गिवन है, सो आपको एस्टिमेटेड ईबीआईटी ढूंढना है। ठीक है, The following alternative schemes for financing the proposed expansion programme. वो कह रहा है जी तीन चीज़ें हैं, टोटल 20 लाख चाहिए ना, 5 लाख डेट से ले लो तो 15 लाख इक्विटी से, 10 लाख डेट से ले लो तो 10 लाख इक्विटी से, 14 लाख डेट से ले लो तो 6 लाख इक्विटी से, टोटल 20 लाख चाहिए। Current market price per share 200 है, इसी रेट पे आपके इक्विटी शेयर्स इशू करे जाएँगे। स्लैब वाइज इंटरेस्ट रेट, अब ये स्लैब वाला क्वेश्चन भी क्लास में किया होता है, पर सब अलग-अलग पॉइंट्स होते हैं, इस सवाल में इकट्ठे करके डाले गए। 5 लाख तक ब्याज का रेट 10% है, 5 से 10 का 15 है, 10 से ऊपर 20 है, ठीक है। Find out which of the above mentioned alternatives would you recommend for Raj Limited with reference to EPS assuming a corporate tax is 40%। वो कह रहा है ईपीएस के बेस पे बताओ कि कौन सा कैपिटल स्ट्रक्चर बढ़िया है। अब सवाल तो सिंपल है, एस्टिमेटेड ईबीआईटी निकालना है। हमें आदत होती है एग्जिस्टिंग आरओआई निकाल लो, एग्जिस्टिंग आरओआई को नई कैपिटल पे लगा दो तो आपका एस्टिमेटेड ईबीआईटी आ जाएगा। यहाँ ऐसे नहीं होना, पहले आपको एस्टिमेटेड ईबीआईटी ढूंढ के सवाल करना पड़ेगा। सो इधर देखो, तो सबसे पहले आपको एस्टिमेटेड ईबीआईटी ढूंढना पड़ेगा। कैलकुलेशन ऑफ एस्टिमेटेड ईबीआईटी, तो सारे क्वेश्चन एकदम से उसने नए पूछे हैं, पर मुश्किल नहीं पूछे हैं, ऐसा पेपर आना चाहिए। बढ़िया सवाल था। सो बताओ आपकी रिवाइज्ड आउटपुट कितनी है? वो कह रहा था कि हमारी आउटपुट 50% से बढ़ जाएगी, है ना, तो अभी 1 लाख है तो ये 150% हो जाएगी। सो आपकी आउटपुट हो जाएगी 1,50,000 यूनिट्स। तो बताओ एस्टिमेटेड सेल्स कितनी होगी? वो कह रहा था सेलिंग प्राइस सेम ही है, तो 1.5 लाख इंटू फोर्टी, साठ लाख रुपए। वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट 15% पर यूनिट कम हो जाएगी। सो जो वेरिएबल कॉस्ट अभी 20 है ये 85% रह जाएगी, 15% कम हो जाएगी इंटू 1.5 लाख। सो 20 इंटू 85% इंटू 1.5 लाख, पच्चीस लाख पचास हज़ार। सो बताओ आपका कंट्रीब्यूशन कितना आएगा? 34,50,000। समझ गए, है ना। सो वेरिएबल कॉस्ट आपकी कम हो रही है, सतारह रुपये हो रही है, पच्चीस पचास minus fixed cost. Fixed cost बढ़ रही थी शायद, फिर fixed cost will increase by 5 lakh, तो एग्जिस्टिंग फिक्स्ड कॉस्ट 10 लाख है तो ये 15 लाख हो जाएगी। तो ये आ गया आपका एस्टिमेटेड ईबीआईटी। बस यही ढूंढना था सवाल में, बस बाकी क्वेश्चन तो आपने किया ही हुआ है। 15 लाख।
सो नाइनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड। आइए अब कैपिटल स्ट्रक्चर ढूंढते हैं ईपीएस लगा के। सो कितनी जल्दी सवाल हो जाते हैं अगर प्रैक्टिस करी हो, क्योंकि हमारी प्रैक्टिस काफ़ी ज़्यादा होती है, सो क्वेश्चन बड़ी जल्दी होने शुरू हो जाते हैं। सो तीन प्लान है, प्लान वन, प्लान टू और प्लान थ्री। तो सबसे पहले एस्टिमेटेड ईबीआईटी, जो मर्जी प्लान ले आओ, मैं क्लास में बोलता होता हूँ पैसा चाहे चोरी करके ले आओ, पर ईबीआईटी तो वही रहेगा, कमाओगे तो उतना ही। Nineteen lakh fifty thousand, nineteen lakh fifty thousand और nineteen lakh fifty thousand. Minus interest, क्या उसका कोई एग्जिस्टिंग इंटरेस्ट है? नहीं है, क्योंकि एग्जिस्टिंग बैलेंस शीट में देखो कोई डेट है ही नहीं, तो एग्जिस्टिंग इंटरेस्ट कुछ नहीं है, सारा नया ही है। अब देखो पहले वाले में पाँच लाख का डेट है और पाँच लाख तक ब्याज का रेट है टेन परसेंट, तो पचास हज़ार का ब्याज आ गया अप टू पाँच लाख। तो पहले वाले में तो ब्याज का ब्याज ही पचास हज़ार है। दूसरे वाले में देखो, इसका वर्किंग नोट बनाना पड़ता है, मैं नहीं बना रहा, मैं सीधा कर रहा हूँ। दस लाख है तो पहले पाँच लाख तक तो दस परसेंट है, अगले पाँच लाख पे पंद्रह परसेंट है, तो ये पचास तो यहाँ भी आएगा, बट पाँच से दस लाख तक अगले पाँच लाख का रेट है पंद्रह परसेंट। इसका अलग से वर्किंग नोट होता है, मैं बना नहीं रहा, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। अब तीसरे वाले में चौदह लाख है और दस लाख से ऊपर का रेट है ट्वेंटी परसेंट, मतलब ये पचास तो यहाँ भी आएगा पहले पाँच लाख तक, अगले पाँच लाख पे पंद्रह परसेंट पचहत्तर हज़ार, और अगले चार लाख पे कितना, चौदह है, twenty percent, over ten lakh twenty percent, eighty thousand. लो जी, बस इतना ही काम था और कुछ भी नहीं था सवाल में। अब एक नंबर ऑफ शेयर निकालने हैं, उन्नीस पचास माइनस पचास, उन्नीस लाख माइनस पचहत्तर, eighteen lakh twenty five thousand minus eighty, seventeen lakh forty five thousand. Tax rate कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में, कहीं दिया हुआ है? Yes, forty percent minus tax at the rate of forty percent. So ये आ गया आपका पैट, माइनस फोर्टी परसेंट कर दीजिए, ten lakh forty seven thousand, eighteen twenty five minus forty percent, ten lakh ninety five thousand, nineteen lakh minus forty percent, eleven lakh forty thousand. अब बस एक चीज़ और चाहिए, divided by number of shares. अब इसका भी वर्किंग नोट होता है, मैं आपको ऐसे ही करके दिखा देता हूँ। एग्जिस्टिंग शेयर्स भी हैं आपके, ध्यान रखना, एक लाख, ठीक है। तो पंद्रह लाख शेयर इशू करोगे, दो सौ रुपये का एक, सो नए शेयर आ गए पचहत्तर सौ प्लस एक लाख, तो एक लाख पचहत्तर सौ। फिर दस लाख शेयर इशू करोगे दो सौ रुपये का एक, सो नंबर ऑफ शेयर आ गए पाँच हज़ार प्लस एक लाख। फिर छः लाख डिवाइड बाय दो सौ, नंबर ऑफ शेयर तीन हज़ार प्लस एक लाख। तो एक लाख का वर्किंग नोट होता है एक लाख पचहत्तर सौ, एक लाख पाँच हज़ार और एक लाख तीन हज़ार, है ना। यस, लो जी ईपीएस आ गया, बस इतना ही काम था, ईपीएस ही निकालना था। Eleven lakh forty thousand divide by one zero seven five hundred, ten point six zero. Ten lakh ninety five thousand divide by एक लाख पाँच हज़ार, टेन पॉइंट फोर थ्री, काफ़ी करीब है। टेन फोर्टी सेवन डिवाइड बाय एक लाख तीन हज़ार, टेन पॉइंट वन सेवन। सो ये प्लान बेस्ट है जहाँ आपका ईपीएस सबसे ज़्यादा है। सो मैंने बहुत जल्दी जल्दी किया है, अगर कोई मिस्टेक हो गई हो तो माफ़ कीजिएगा कैलकुलेशन में, ठीक है। सो ये क्वेश्चन था जी आपका, बहुत बढ़िया सवाल था। सो हमने क्लास में इसको तकरीबन एक घंटे लग गया हमें करते करते, आपको इसको ज़्यादा समय लगना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, क्योंकि हमने भी सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और आपको तो एक कम भी करना होता नहीं सर, आप इसको थ्योरी में थ्योरी छोड़ी होते ना, थ्योरी वैसे ईजी थी, थ्योरी बहुत ईजी थी इस बार, अगर कोई एक कैपिटल बजटिंग छोड़ के थ्योरी कर पाया। और सबसे बढ़िया सवाल तो आखिरी है, क्वेश्चन नंबर पाँच, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। अब ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट में नहीं होती ये चीज़ें, नया सवाल है, नया सवाल है, कॉन्सेप्ट किया हुआ है, हमने क्लास में कराया था कॉस्ट ऑफ कन्वर्टेबल डिबेंचर्स। दिखाऊं, इधर देखो मैं ढूंढ के लेके आया था, अभी मिल जाए सही, यहाँ कराया होगा, यस, इधर देखो कॉस्ट ऑफ कन्वर्टेबल डिबेंचर्स दो तरीके से कराया था, अप्रॉक्सीमेशन मेथड और present value method. Present value method को ही वाई टी एम मेथड भी बोलते हैं, यील्ड टू मैच्योरिटी ये मैंने यहाँ लिखा होगा कहीं ना कहीं, वाई टी एम वाला, I R R method भी उसको बोलते हैं। ये देखो कन्वर्टेबल बॉन्ड्स दो तरीके से, approximation method, present value method. तो इस सवाल ने इसी के ऊपर ही पूछा है, प्रेजेंट वैल्यू मेथड के ऊपर ही पूछ लिया है, सॉरी कन्वर्टेबल डिबेंचर्स का क्वेश्चन है ये। इसमें एक ही खास बात होती है, पर यह सवाल बहुत अच्छा था।
15, ये मैं समझाऊंगा, अभी तक मैं समझा नहीं रहा था, ये मैं समझा देता हूँ। 15% convertible debentures of 100 each at par with maturity period of 6 years, जो 6 साल के डिबेंचर हैं कन्वर्टेबल है। On maturity each debenture will be converted into 2 equity shares of the company. कह रहा है मैच्योरिटी पे हर डिबेंचर के 2 इक्विटी शेयर बन जाएंगे। रिस्क फ्री रेट है 10%, मार्केट रिस्क प्रीमियम है 18%, बीटा दिया हुआ है 1.25। उसने बड़ी चीज़ों को मिक्स किया है इस क्वेश्चन में, मैं सारा समझाता हूँ। The company has paid dividend of 12.56 per shares. 5 year ago it paid dividend of 10 per share, flotation cost है 5%। बी पार्ट बाद में पढ़ते हैं। टैक्स रेट है 40%। Calculate the cost of convertible debentures using the approximation method. इधर देखो जरा, सब पॉइंट ए में केडी निकालना है अप्रॉक्सीमेशन मेथड से। हाँ, तो अप्रॉक्सीमेशन मेथड से केडी हमें आता है। क्या फॉर्मूला होता है? Interest into 1 minus T plus RV redeemable value minus net proceeds divided by N whole divided by RV plus NP divided by 2 into 100। अब फर्क क्या होता है? फर्क ये होता है कि कन्वर्टेबल डिबेंचर्स में रिडम्पशन कैश में नहीं होनी होती, रिडम्पशन के टाइम इनको शेयर्स में कन्वर्ट किया जाएगा। कन्वर्टेबल डिबेंचर्स में at the time of redemption इनको शेयर्स में कन्वर्ट किया जाएगा। अब इधर देखो, ध्यान से देखना, बहुत ही ध्यान से देखना, उसने बहुत तंग किया है सवाल में। वो कह रहा है 6 साल लाइफ है, 100 रुपए का डिबेंचर है, तो डिबेंचर की फेस वैल्यू 100 रुपए है, एट पार ही इशू किया है तो 100 रुपए है, और फ्लोटेशन कॉस्ट 5% दी हुई है, तो अगर 5 रुपए माइनस करोगे तो इशू प्राइस आ जाएगा आपका 95 का। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इशू नेट प्रोसीड्स 95 आ गए आपके फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस करके। हर साल 15 रुपए का ब्याज है, तो 15 रुपए का हर साल इंटरेस्ट है। हाँ, तो interest into 1 minus T, tax rate भी दिया हुआ है 40%, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब दिक्कत कहाँ है? यहां पे जाके आपको शेयर्स में कन्वर्जन होगा, तो यहां मुझे कंपनी का शेयर प्राइस चाहिए कितना होगा, क्योंकि क्वेश्चन कह रहा है each debenture will be converted into 2 equity shares.
यहाँ शेयर प्राइस चाहिए कितना होगा, वो होगी आपकी रिडीमेबल वैल्यू। अब हमने जो क्वेश्चन कराया था, हमने क्या किया था, यहाँ पे शुरू में शेयर का प्राइस दे दिया था, उसका ग्रोथ रेट दे दिया था और ग्रोथ ऐड कर करके यहाँ हमने शेयर प्राइस निकाल लिया। मैं आपको दिखाता हूँ, इधर देखो जरा, ये देखो करंट मार्केट प्राइस बारह रुपए और ग्रोथ रेट है पाँच परसेंट पर एनम। तो हमने क्या किया था, बारह रुपए को पाँच परसेंट पे कंपाउंड करके पाँच साल बाद शेयर का भाव निकाल लिया था। एक के दस शेयर बनने थे तो हमने रिडीमेबल वैल्यू निकाल ली थी। पर मुद्दे की बात है कि क्वेश्चन ने शेयर प्राइस दिया ही नहीं हुआ, उसकी जगह फालतू डाटा दिया है। अब वो डाटा देखो क्या है, रिस्क फ्री रेट है कितना, ten percent, market risk premium R M minus R F दिया हुआ है eighteen percent, C A P M model हमने अच्छे से क्लास में किया था, ये भी न्यू सवाल है, और बीटा है वन पॉइंट टू फाइव, तो इससे तो के ई निकलता है। के ई का फॉर्मूला क्या होता है, R F plus beta into R M minus R F. अब इधर देखो, आर एफ है टेन परसेंट, बीटा है one point two five into eighteen percent, so eighteen into one point two five plus ten, so K E आ रहा है थर्टी टू पॉइंट फाइव परसेंट। पर मुझे की बात है इस के ई का करूँ क्या बच्चे, आपको मार्केट प्राइस निकालना पड़ेगा। अभी तो देखो और क्या दिया हुआ है, वो कह रहा है company has paid dividend of twelve point seven six per share, D zero दिया हुआ है। अब गॉर्डन का मॉडल लगाइए और बैक कैलकुलेशन से मार्केट प्राइस निकालिए, पर रुकिए, उसके लिए आपको जी निकालना पड़ेगा। Five years ago it paid dividend of ten per share, oh my god, अब जी भी निकालना पड़ेगा, ग्रोथ रेट निकालना पड़ेगा। गॉर्डन का फॉर्मूला क्या होता है, P zero is equal to D one divided by K E minus G. उसके लिए पहले जी चाहिए, अब जी निकालना पड़ेगा, C A G R, compounded annual growth rate. आज उसने दस साल पहले उसने दस रुपए डिविडेंड पे किया था, पाँच साल पहले किस रेट पे पाँच साल में ग्रो होके ये ट्वेल्व पॉइंट सेवन सिक्स बन गया, तो one plus R raise to the power five is equal to one point two seven six. हम बोलते होते हैं क्लास में आपको डर्टी पावर सॉल्व करनी पड़ेगी, under root twelve times minus one divided by five है ना, plus one into equal to बारह बार। तो आइए जरा सॉल्व करते हैं। वन पॉइंट टू सेवन सिक्स, पहले अंडर रूट बारह बार minus one divide by five plus one, अब इंटू इक्वल टू बारह बार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो ये आ रहा है One point zero four nine nine minus one करेंगे तो ये ग्रोथ रेट आ जाएगा पाँच परसेंट का। क्या ये किया हुआ है? सब किया हुआ है, पर उसने आपको मार्केट प्राइस दिया नहीं। हमने जो क्लास में क्वेश्चन कराया था वहाँ मार्केट प्राइस दिया था, तो ये वाला पोर्शन आपने अलग सवाल में किया हुआ है, उसने वहाँ से बोरो कर लिया। हाँ तो मर्जी है उसकी। तो आइए पी जीरो निकाल देते हैं। डी वन आज डिविडेंड कितना है? ट्वेल्व पॉइंट सेवन सिक्स, ये तो डी जीरो है ना, तो into one point zero five divided by thirty two point five percent minus five percent. So ये पी जीरो आ गया, twelve point seven six into one point zero five divided by twenty seven point five percent, forty eight point seven two. So यहाँ पे शेयर का भाव था forty eight point seven two, पर मुझे तो छः साल बाद का चाहिए, तो मुझे पी सिक्स चाहिए ना, प्राइस आफ्टर सिक्स ईयर्स। 48 मैंने बहुत तेज कराया है, into one point zero five raise to the power six, तो प्लस पाँच परसेंट छः बार करना पड़ेगा। Sixty five point two nine आ रहा है। फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। यस, तो रिडीमेबल वैल्यू कितनी आ गई आपकी? एक डिबेंचर के दो शेयर बनने हैं, तो sixty five point two nine into two, one thirty point five eight. ये करना था। खतरनाक सवाल पूछ लिया है उसने। खतरनाक मतलब उसने इधर उधर से कॉन्सेप्ट इकट्ठे किए। हमने शेयर प्राइस दे के कराया था क्लास में, पर उसने शेयर प्राइस निकलवाया है आपसे। आइए केडी निकाल दें। अब क्या निकालोगे सर, कल्याण हो गया। Fifteen into one minus tax rate plus R V minus net proceeds ninety five divided by six whole divided by R V plus net proceeds divided by two into hundred. Answer खुद निकाल लीजिएगा। सो ये बच्चे खतरनाक टाइप क्वेश्चन पूछे गए हैं, इतना दिमाग चलना चाहिए पेपर में। और ये एक पार्ट था, ये पाँच नंबर का। सो एक तो हमने क्वेश्चन इसका एक ही कराया था, शायद एक दो कराए होंगे ज़्यादा से ज़्यादा, इससे ज़्यादा हम कराते नहीं। ये था अप्रॉक्सीमेशन मेथड। सो एक ही क्वेश्चन कराया था हमने इसका, हाँ एक ही है, देखो बस एक ही क्वेश्चन है। अब बात यह है कौन इस क्वेश्चन को करके गया होगा अच्छे से, क्योंकि बाकी नब्बे सवाल तो दूसरे थे। आ गया ये। अभी एक और भी पार्ट था इसका, इधर देखो, पाँच percent preference shares hundred each at a premium of ten percent आज आपने इशू करे हैं। These shares are redeemable after ten years at par, दस साल बाद रिडीम होंगे। फ्लोटेशन कॉस्ट है six percent of the issue price. Use YTM method to calculate cost of preference shares. What is YTM method? Present value method. Yield to maturity, present value method. Sir मतलब इधर देखो, ये करना था, मैं इसका कैश फ्लो बना के दिखा देता हूँ आपको। आईआरआर निकालना है यार, वाईटीएम क्या होता है? आईआरआर मेथड, आईआरआर निकालना है। सो इस तरीके का सवाल है। दस साल के कैश फ्लोज होंगे। सो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। हालांकि आप एन्यूटी फैक्टर लगा के भी कर सकते हैं, पर स्टिल मैं ऐसे ही कर रहा हूँ। आज सौ रुपये का प्रेफरेंस शेयर है, दस रुपये का प्रीमियम पे इशू करा और six percent of issue amount का फ्लोटेशन कॉस्ट है, तो एक सौ दस का छः परसेंट माइनस करो तो एक सौ दस का छः परसेंट होता है सिक्स पॉइंट सिक्स। तो आज आपका इशू प्राइस कितना आता है? One zero three point four. हर साल आप डिविडेंड पे करेंगे पाँच परसेंट, पाँच रुपये, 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 और लास्ट में रिडीम करेंगे सौ रुपया, तो लास्ट में वन ज़ीरो फाइव। तो किस रेट पे इन सब की प्रेजेंट वैल्यू one zero three point four zero के बराबर होगी? आपको IRR method, hit and trial method से इस सवाल को करना पड़ेगा। सो एक बार छः परसेंट पे करिए, एक बार दस परसेंट पे करिए, आपका आंसर हो जाएगा। I think question ने काफ़ी सारे नीचे दिए थे, ये देखो तीन परसेंट दिया, पाँच परसेंट दिया, तीन परसेंट दिया, पाँच परसेंट दिया, कहीं ना कहीं इसके बीच में ही होना चाहिए। ये ये दो दो बार तीन परसेंट पाँच परसेंट क्यों दिए? अच्छा क्यूमुलेटिव फैक्टर निकाल के दिए हैं, मैंने इसका क्या करना है? ये देखो future value interest factor annuity दिया हुआ है। अरे मैंने जो किया ना डर्टी पावर सॉल्व करने के लिए, ये फैक्टर यहाँ दिए हुए हैं, ये देखो one point two seven six पाँच परसेंट, मेरा भी यही आया था ना, ये देखो मैंने देखा नहीं, मैं हमें कैलकुलेट करता रहा। ये देखो वन पॉइंट टू सेवन सिक्स आया था ना हमारा, कहाँ गया, ये रहा। तो पाँच परसेंट रेट यहीं से निकल आता, नीचे फैक्टर दिए हुए थे, ये देखो, ये देखो पाँच परसेंट पे one point two seven six, मतलब डर्टी पावर सॉल्व करने की ज़रूरत भी नहीं थी, पर हम फिर भी सिखा देते हैं कि अगर टेबल ना दिया हो। अब दो टेबल दिए हुए हैं जी, एक तीन परसेंट का, एक पाँच परसेंट का, तो लग रहा है कि जो प्रेफरेंस शेयर्स का इशू प्राइस है वो इसी के बीच में ही आ जाएगा। हम्म, तीन और पाँच के बीच में। तो आप एक बार तीन परसेंट पे करिए, लग आ जाना चाहिए, एक बार तीन परसेंट पे करिए, एक बार पाँच परसेंट पे करिए, क्योंकि जो टेबल दिया होता है ना उसी के बीच में आ जाता है। नहीं आया तो फिर आपकी किस्मत है, मुझे नहीं पता। तो आईआरआर निकालना था, this is called present value method, जो हमने अच्छे से क्लास में ये किया हुआ था। ये प्रेजेंट वैल्यू मेथड से हमने आपको केडी भी लिखाया था, सब कुछ सिखाया था। प्रेजेंट वैल्यू मेथड कुछ नहीं होता, आईआरआर होता है, इसी को वाईटीएम बोलते हैं, यील्ड टू मैच्योरिटी।
अब देखो ये मुश्किल सवाल था, मतलब मुश्किल नहीं, कराया तो हुआ था, बट करके वही आएगा ना जो यहाँ तक पहुँचा होगा। जो यहाँ तक पहुँचा ही नहीं वो इसको कैसे करेगा बताओ। चलो एनी how क्या कर सकते हैं, जो आ गया सो आ गया। सो ये था जी आपका 10 मार्क्स का ब्यूटीफुल क्वेश्चन। ये सबसे इजी सवाल था अगर किसी को आता था तो। आईआरआर के लिमिटेशंस बताने हैं, हम क्लास में हमेशा बताते होते हैं। पहला लिमिटेशन होता है मल्टीपल आईआरआर पॉसिबल है। दूसरा लिमिटेशन होता है आईआरआर कभी एग्जैक्ट रिजल्ट नहीं देता। आईआरआर मान के चलता है कि डिस्काउंट रेट और एनपीवी के बीच में लीनियर रिलेशनशिप है, पर एक्चुअली में ये रिलेशनशिप नॉन लीनियर होता है और आईआरआर बड़ी जगह पे गलत रिजल्ट दे देता है, खास करके जब आपके टाइम डिस्पैरिटी, साइज डिस्पैरिटी या लाइफ डिस्पैरिटी होती है। सो ये लिमिटेशंस लिखवाए हुए हैं अच्छे से। वॉल्टर मॉडल के अजम्पशंस बड़े प्यार से लिखवाए हुए हैं। K is always greater than R, इस तरह, सॉरी, बिजनेस परपेचुअल चलता रहेगा। बड़े सारे अजम्पशंस हमने यहाँ लिखे होंगे, देखना। यहाँ कहीं होने चाहिए यार, अब ढूँढने पड़ेंगे, पर लिखे हुए हैं हमने क्लास में, अच्छे से लिखे हुए हैं। अब पता नहीं है, यहाँ ढूंढना पड़ेगा वो लेक्चर। चलो एनी how theory था ये तो, इस पर तो क्या चर्चा होगी। फिर वेल्थ मैनेजमेंट के गोल, एडीआर और जीडीआर का डिफरेंस, ये तो परफेक्ट क्वेश्चन है पेपर में आने के लिए ना, पहले भी कई बार आया हुआ है, थ्योरी क्लास में हम चर्चा करिए। सो ये था जी आपका एफएम का पेपर। हमें सॉल्व करने में 1 घंटा 20 मिनट लगा है, आपको आराम से 2 घंटे लग गए होंगे आराम से, है ना। और अगर आपने थ्योरी अटेम्प्ट करी है तो फिर एक क्वेश्चन आपने छोड़ा होगा। इको में बच्चे ज़्यादा कुछ डिस्कशन लायक है नहीं, एफएम का मैंने आपको अच्छे से समझा दिया कि नए क्वेश्चंस आए हैं। इको के प्रैक्टिकल क्या सॉल्व करें, पहला प्रैक्टिकल तो वही है, जी वी एम पी निकालो, N D P M P, operating surplus. मैं इसको सॉल्व नहीं करने वाला ना, ये नॉर्मल सवाल है, इसको क्या सॉल्व करें। सो, 3 नंबर का प्रैक्टिकल देखना, प्रैक्टिकल कितने आए हैं। एफ पी आई के बारे में बताओ, सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं। Government role for equitable distribution, ये सब लिखा हुआ है कॉपियों पे। प्रिकॉशनरी मोटिव फॉर मनी सब लिखा हुआ है। डिस्क्रेशनरी और non discretionary fiscal policy, countervailing duty, circular flow सब किया हुआ है। अब ये देखो एक और प्रैक्टिकल 2 नंबर का कि इनिशियल डिपॉजिट 500 है, रिक्वायर्ड रिजर्व रेशो इतनी है, बताओ टोटल मनी सप्लाई कितना, तो 500 डिवाइड बाय 0.04, यही होता है टोटल मनी सप्लाई, है ना। इसी तरह 3 बार करना है। Global public goods, demand function, ये देखो M V is equal to P T, है ना। प्राइस दिया हुआ है, पी दिया हुआ है, वी दिया हुआ है, मनी सप्लाई दिया हुआ है, टी निकालना है। क्या क्वेश्चन है ये, प्रैक्टिकल है, तीन नंबर का। फिर कह रहा है अगर टी 240 हो जाए तो फिर क्या होगा, तो टी तो भाई तूने निकलवाया है, तो यहाँ फिर वी निकाल देना, है ना। V is equal to P T divide by M. बेवकूफ़ है, खुद ही टी निकलवा रहा है और खुद ही कह रहा है कि टी अगर बढ़ के 240 हो जाए तो क्या होगा, तो वेलोसिटी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, या मनी सप्लाई पे इफेक्ट बता देना, कोई भी बता देना। बाउंड टैरिफ क्या होते हैं, फिस्कल पॉलिसी, अब ये देखो nature of monetary policy, action taken by RBI बताओ। कैश रिजर्व रेशो कम कर दिया तो ये होता है एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी कि मनी सप्लाई बढ़ जाएगा। Selling of securities in open market, कि आरबीआई ओपन मार्केट में सिक्योरिटीज बेच के लिक्विडिटी सक कर रहा है, कॉन्ट्रैक्शनरी फिस्कल पॉलिसी, लिक्विडिटी कम करना चाहता है। रेपो रेट बढ़ा दिया, जैसे अभी बढ़ाया है, ये ग्यारह बारह तब मई को बढ़ाया है रेपो रेट, तो रेपो रेट बढ़ाना is contractionary. Increase in supply of currency note expansionary, इससे लोगों के हाथ में पैसा आएगा, मनी सप्लाई बढ़ेगा। सो ये भी दो नंबर का प्रैक्टिकल। देखो कितने सारे प्रैक्टिकल आए हैं दो दो नंबर के। ये देखो मल्टीप्लायर बताओ, एमपीसी बताओ, ये कितने क्वेश्चन इस तरह के किए हुए हैं। सैनिटरी एंड साइटो सैनिटरी मेजर्स, फिर वही एम वन और एम टू बताओ, notes in circulation is M one, rupee coin M one, small coin M one, post office saving bank deposit M one, cash in hand minus हो जाएगा एम वन निकालते हुए, deposit money of public minus हो जाएगा, demand deposit with bank add हो जाएगा, other deposit with RBI add हो जाएगा, बस। और एम टू के लिए ये पोस्ट ऑफिस आएगा ना, ये एम वन में नहीं आता, सॉरी माफ़ करिएगा, ये एम टू में आएगा। ये स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है, सिर्फ फिगर्स थोड़े से चेंज करे हैं। सो तीन मंथ तीन मार्क्स का प्रैक्टिकल है। फिर कह रहे हैं जी मार्केट आउटकम बताओ, playing of loud music at night negative externality, और wearing of mask positive externality. अब पॉजिटिव कंजम्पशन है कि प्रोडक्शन है वो लिखने की जरूरत नहीं, ये इंस्टीट्यूट में भी बुक में भी क्वेश्चन है, वहाँ भी ये लोग लिखते नहीं पॉजिटिव कंजम्पशन के पॉजिटिव कौन सा, आप सीधा नेगेटिव और पॉजिटिव बताइए। एक और प्रैक्टिकल देखो, private final consumption expenditure, N F I A बताओ, N N P F C बताओ। सो कितने सारे तो प्रैक्टिकल आए हैं इस बार। फिर एनटीटी और एम्बार्गोस के बारे में पूछा है। सो इको में कुछ डिस्कशन लायक नहीं था, इको वाला पार्ट इजी था, मेन उन्होंने धज्जियाँ उड़ाई हैं किसकी, एफएम की। फिर भी जिस बच्चे की बहुत अच्छी तैयारी होगी उसका पेपर अच्छा हुआ होगा, अदरवाइज हो सकता है कईयों को एफएम में दिक्कत आई हो। कॉन्सेप्ट सारे किए हुए थे पर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन एक भी नहीं था कि जो मैं बुक से ये मार्क करा दूं कि हाँ ये वाला सवाल है। जैसे देखो लेवरेज का क्वेश्चन, मैं आपको बुक दिखाता हूँ एक बार। अब लेवरेज का ये वाला सवाल आया है, मैं आपको दिखाऊं।
मैं दिखा रहा हूँ किस तरह से उसने मिक्स किया है हर चीज़ को। कौन गया? ये देखो, what is R O I, does it have favourable financial leverage, what is operating financial combined leverage. पर लास्ट वाले दो पार्ट्स उसने अलग क्वेश्चन के लिए। तो इस तरीके से उन्होंने ये देखो, ये लास्ट वाला यहाँ से ले लिया। सो अलग-अलग चीज़ों को मिक्स करके क्वेश्चन बनाए गए। कैपिटल बजटिंग का नया सम बनाया गया और आपने देखा कैसे कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सम जो क्लास में कराया था वैसा ही आया, बट उसमें शेयर प्राइस नहीं दिया कि शेयर प्राइस आप निकालिए। फिर अप्रॉक्सीमेशन मेथड भी पूछा, प्रेफरेंस शेयर में प्रेजेंट वैल्यू मेथड पूछ लिया। सो कारनामे करे गए हैं, ठीक है ना, बिल्कुल थाली में सजा के कैपिटल स्ट्रक्चर में एस्टिमेटेड ईबीआईटी अलग तरीके से निकलवाया। हर एक क्वेश्चन में कैपिटल बजटिंग में मेंटेनेंस कॉस्ट वाला पॉइंट दे दिया, है ना, सेंसिटिविटी में मार्जिन ऑफ सेफ्टी अप्रोच पूछा, और ये ईओक्यू का क्वेश्चन पूछ लिया। अब जो सेकंड ग्रुप दे रहा है उसको याद भी नहीं होना ईओक्यू। एमपीबीएफ का इकल्ला क्वेश्चन पूछ लिया, जबकि ये वर्किंग कैपिटल के साथ आता है। सबसे आसान सवाल यही था पहला रेशो का। So that's it. I hope so आपका पेपर अच्छा हुआ होगा। मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपका पेपर कैसा हुआ है। I hope so आपके सारे पेपर अच्छे गए होंगे। All the best for the results. फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद। बाय।